Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 3 EVs chapter 3 water o water का questionanswer. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैंने आपको चैप्टर पढ़ा दिया है, तो आज हम लोग questionanswer सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसमें क्या है, फर्स्ट में कि which are the plains mentioned in the poem where we find the water. तो देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि आपने इस, अ, पोएम में आपने ऐसा कौन सा प्लेन्स देखा जो मेंशन किया गया है जहाँ कि हम लोग वाटर फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आंसर क्या लिखेंगे, रिवर, वाटरफॉल, लेक्स, स्प्रिंग्स। तो ये सारे चीज़ जो है ना जहाँ हम लोग वाटर फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद सेकंड नंबर में है name any four activities which you can do without water. अब देखिए आपको फोर एक्टिविटीज़ ऐसा बताना है जो कि आप विदाउट वाटर कर सकते हैं। तो जैसे क्या-क्या कर सकते हैं, आंसर लिखेंगे स्पीकिंग, ठीक है, वॉकिंग, रीडिंग, प्लेइंग। तो ये सारे जो एक्टिविटीज़ हैं ये आप विदाउट वाटर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है you can not do without water. अब देखिए आपको ऐसा एक्टिविटीज़ बताना है जिसमें कि आप वाटर के बिना नहीं रह सकते, नहीं कर सकते, ठीक है। तो eating food, washing utensils, bathing, washing clothes, तो ये सारे ऐसे काम हैं जो कि आप विदाउट वाटर नहीं कर सकते, ठीक है। ये सारे काम के लिए आपको वाटर की ज़रूरत पड़ती है। थर्ड नंबर में है कि arrange the following on the basis of the amount of water that is needed for each of the activities. Begin with the activity that needs the most water, ठीक है। अब देखिए इसमें आपको जो है ना अरेंज करना है वाटर का जो ये एक्टिविटीज़ जो है ना, जो हम लोग किस अमाउंट में वाटर का यूज़ करते हैं, तो ये सारे चीज़ आपको जो है ना अरेंज करके लिखना है। और आपको सबसे ज़्यादा वाटर किस चीज़ में ज़रूरत होता है इसका भी। तो जैसे कि एक्टिविटीज़ है to bath, to drink, to clean the house, to water the fields, to knead the dough. अब ये सारे चीज़ हैं। अब इसमें आपको अरेंज करके लिखना है। तो हम लिखेंगे जैसे टू वाटर द फील्ड्स, ठीक है, टू क्लीन द हाउस। तो जैसे जैसे आपको अरेंज करके लिखना है, इसमें सबसे ज़्यादा यूज़ होता है to clean the house, to bath, to knead the dough, to drink, ठीक है। तो इस तरह से आप लिखेंगे। उसके बाद देखिए, have you seen hot water coming out of the ground where. तो क्या आपने कहीं भी हॉट वाटर देखा है जो कि, अ, हम लोगों को, अ, मिलता है जैसे ग्राउंड के नीचे, ठीक है, ग्राउंड के नीचे हॉट वाटर होता है, तो कहाँ देखा है? अब देखिए, अ, हम लोग ये वाला चीज़ जो होता है ना, ये आप हरियाणा में देखे होंगे। तो आप लिखेंगे कि यस इन सूरजकुंड। सूरजकुंड में जो होता है ना, तो वहाँ पर गर्म पानी होता है, ठीक है, कुंड बना हुआ है और उसमें गर्म पानी आता है।
उसके बाद है कि does any river flow through your village or city, if yes write its name. अब देखिए आपको बताना है, क्या इसमें पूछा जा रहा है क्या आपने अपने विलेज में या सिटी में कहीं भी आपने रिवर फ्लो देखा है, अगर हाँ तो उसका नाम बताना है। तो आंसर लिखेंगे कि the, the river Yamuna passed through Delhi. तो रिव-, यमुना रिवर जो है ना वो क्या होता है, दिल्ली से पास होता है, वहाँ पे होता है। या आपके आसपास में, आपके विलेज में या सिटी में कहीं भी कोई भी रिवर होगा, गंगा रिवर होगा या यमुना रिवर होगा या जो भी बहुत सारे रिवर हैं, तो जो भी होगा तो वो उसका नाम लिखेंगे आप, ठीक है। उसके बाद है do you know the names of any rivers, तो क्या आप किसी भी रिवर का नाम बता सकते हैं, राइट देयर नेम्स, तो उसका नाम आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए लिखेंगे आंसर की यमुना, गंगा, गोदावरी, सतलुज, उसके बाद है, अ, जैन, अ, चेनब, ठीक है, सरस्वती, महा, अ, महानदी, उसके बाद ब्रह्मपुत्र एक्सेट्रा, ठीक है। ये ऐसे बहुत सारे रिवर हैं और भी आप नाम जानते हैं तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद सेवन नंबर में है at home where do you get drinking water from. अब देखिए आप अपने घर में कहाँ से ड्रिंकिंग वाटर फाइंड करते हैं, कहाँ से लाते हैं, तो आंसर लिखेंगे कि at home water comes from pipeline. तो घर में क्या होता है कि पाइपलाइन के द्वारा पानी आता है, ठीक है। या आप कहीं अगर दूर जाके लाते हैं, किसी रिवर से लाते हैं, ठीक है, या हैंड पंप का यूज़ करते हैं, उससे, अ, आप वाटर लेते हैं, तो आप कुछ भी आप लिख सकते हैं जहाँ से भी आपको मिलता है, ठीक है। इसके बाद है एट नंबर में कि do you have to go far to get water, क्या आप बहुत दूर जाते हैं पानी के लिए। How much time does it take to bring the water, तो आपको कितना समय लगता है पानी लाने में। तो आंसर लिखेंगे कि no, in towns water is supplied to home but in villages water is to be bought from distance places. तो देखिए आंसर लिखेंगे कि नहीं, अगर नहीं जाना पड़ता है तो क्योंकि, अ, टाउन में अगर रहते हैं तो वहाँ पे वाटर सप्लाइड होता है, ठीक है, घर घर में ही पानी, अ, पहुँचाया जाता है, सप्लाई होता है। लेकिन विलेज में क्या होता है कि वहाँ पर लोगों को थोड़ा दूर जाना पड़ता है, ठीक है, या पानी खरीदना पड़ता है, ठीक है। तो इस तरह से लिख सकते हैं। Do your neighbours bring water from the same place, तो क्या आपके जो नेबर्स हैं, जो आपके पड़ोसी हैं, तो वो क्या सेम प्लेस से ही वाटर लाते हैं जहाँ से आप लाते हैं? तो यस, ठीक है, क्योंकि जो आपके आसपास रहते हैं वो भी उधर से ही लाते होंगे। इसके बाद है are there certain people who are not allowed to take water from there. तो देखिए अब देखिए इसमें कहा जा रहा है कि क्या कुछ लोगों को ही अलाउ होता है वहाँ से पानी लाना, ठीक है, जहाँ से आप लाते हैं, तो नहीं, सभी कोई लाते हैं, ठीक है। Why do we need to store water, तो हम लोग water को स्टोर क्यों करते हैं, ठीक है। तो आंसर लिखेंगे water is stored so that it can be used when water supply is not available. तो देखिए हम लोग water को स्टोर करके इसलिए र-, रखते हैं क्योंकि हो सकता है कि कभी water सप्लाई जो है ना अवेलेबल नहीं हो, अगर नहीं आता है तो वो जो स्टोर किया हुआ water होता है तो उसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है who fetches and store water in your house. तो देखिए आपके घर में कौन पानी, अ, स्टोर करता है या लाता है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, पेरेंट्स या आपके ब्रदर सिस्टर जो भी लाते हैं तो आप उसका नाम लिख सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद देखिए फिर क्या है, इसमें थर्टीन नंबर में है कि take a look at the picture, ठीक है, if we fill them with water. अब ये पिक्चर को देखना है, ठीक है। अब इसमें आपको बताना है कि हम लोग water जो है ना, अ, किसमें किसमें फिल करते हैं, ठीक है। तो इसमें बहुत सारा है पिक्चर में दिया हुआ, तो जैसे कि है which will contain the least water. अब देखिए सबसे कम पानी किसमें आता है, कौन से में, तो टम्बलर में। Which will, uh, contain the most water. अब देखिए सबसे ज़्यादा पानी किसमें आएगा, तो बकेट में, ठीक है। इसमें देखिए सारा पिक्चर बना हुआ है। उसके बाद है कि हाउ कुड यू टेल, तो tumbler is the smallest in size, therefore it contains the least water. तो देखिए इसके बारे में आप क्या कह सकते हैं, तो टम्बलर क्या होता है, ये जो है ना बहुत स्मॉलेस्ट, अ, साइज़ का होता है और इसमें आप बहुत ही कम water फिल कर सकते हैं, बहुत ही कम water आता है। अब है कि what do you feel, did Chutki's glass tumbler have less panna. तो आप क्या सोचते हैं, आपको कैसा लगता है कि क्या चुटकी के ग्लास टम्बलर में बहुत कम पन्ना आता है? तो no, Chutki's glass tumbler did not have less panna. तो चुटकी के ग्लास टम्बलर में बहुत कम पन्ना नहीं आता है, ठीक है। उसके बाद है कि given in the grid are some places where water is found. तो देखिए यहाँ पर जो है ना नीचे ग्रिड दिया गया है जहाँ पर कि कुछ प्लेसेस के बारे में बताया गया है जहाँ कि हम लोग water फाउंड करते हैं, ठीक है। Find seven of them and put a circle around each. अब आपको इसमें से सेवन को फाइंड करना है और उसमें आपको क्या करना है कि सर्कल बनाना है।
One has already been done for you. तो यहाँ पर एक जैसे दिया गया है, ठीक है, उसी तरह से आपको सारा बनाना है। जैसे यहाँ पे है, ठीक है, वाटरफॉल है, उसी तरह से यहाँ पे नीचे में भी ये सारा को आप ऐसे बनाएंगे, जैसे लेक है, उसके बाद सी है, वेल है, रेन है, पॉन्ड है और टैप है। तो इस तरह से आप इसमें बना लेंगे। उसके बाद है सिक्सटीन नंबर में, in every row put a circle around one that is different from the other, also tell how it is different. ठीक है, अब देखिए कैसे डिफरेंट है, ये सारे के बारे में बताना है आपको। ठीक है, अब river, mountain, lake, pond, spring. तो mountain is not a source of water. ठीक है, तो इसमें आपको बताना है, ये सारा जो है ना दिया गया है, अब इसमें आपको बताना है कि इसमें डिफरेंट क्या है। ठीक है, जो सबसे डिफरेंट है। तो देखिए river, mountain, lake, pond, spring, तो ये सारे जो है ना, तो ये सारा, लेकिन जो mountain is not a source of water, mountain क्या है, ये वाटर, सोर्स ऑफ वाटर नहीं है। ठीक है, अब देखिए bathing, washing clothes, swimming, combing hair, kneading dough, अब ये सारा चीज़ दिया गया है। अब इसमें देखिए combing hair does not require water. अब इसमें क्या होता है, कॉम्बिंग हेयर में वाटर का रिक्वायर नहीं होता है। फिश, डक, मंकी, क्रोकोडाइल, तो मंकी लिव्स ऑन ट्री। अब क्या होता है, ये क्या मंकी जो है ना वो कहाँ रहता है, ट्रीज पे रहता है, लेकिन ये सारा क्या है, ये वाटर में। ठीक है, उसके बाद देखिए फिर क्या है कि car, boat, bus, train, bicycle, तो ये सारा है। तो बोट रन्स ऑन वाटर, क्या होता है, बोट जो होता है ना वो क्या करता है, वाटर में रन करता है। और ये सारे क्या होते हैं, ये सारे लैंड में रहते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये वाला जो है आपका questionanswer कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको जहाँ कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.